भारतीय जनता पार्टी ने तीन दिन में तीन राज्यों में ऐसे फैसले किए जिससे हर कोई हैरान रह गया। छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में रमन सिंह, वसुंधरा राजे और शिवराज सिंह चौहान जैसे चेहरों को दरकिनार कर BJP ने नए चेहरों को सत्ता सौंपी है। इसके अलावा तीन राज्यों में दो दो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं। BJP ने इन तीनों राज्यों में स्पीकर का भी ऐलान कर दिया है। इस तरह से तीन राज्यों में BJP ने बारह नए चेहरों का ऐलान कर दिया है। आइए समझते हैं BJP के सियासी सरप्राइज के पीछे की रणनीति। सबसे पहले बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ की। BJP ने सबसे पहले छत्तीसगढ़ में सीएम का ऐलान किया। छत्तीसगढ़ की बागडोर विष्णुदेव साय को सौंपी गई। विष्णुदेव साय आदिवासी नेता हैं। 1980 के दशक से सियासत में सक्रिय हैं। 1999, 2004, 2009 और 2014 यानी लगातार चार बार सांसद रहे हैं। राज्य में चौंतीस फीसद आबादी आदिवासी समाज की है। इस बार के विधानसभा चुनाव में BJP ने आदिवासी बाहुल्य इलाकों में जबरदस्त प्रदर्शन किया है और पार्टी के सामने लोकसभा चुनाव में अपना आदिवासी गढ़ बचाए रखने की चुनौती है। कहीं ना कहीं आदिवासी चेहरे को सीएम बनाने का फायदा BJP को लोकसभा चुनाव में न सिर्फ छत्तीसगढ़ बल्कि एमपी, झारखंड, उड़ीसा और तेलंगाना में भी मिल सकता है। इसके अलावा विजय शर्मा और अरुण साव को डिप्टी सीएम बनाया गया। वहीं रमन सिंह स्पीकर होंगे। विजय शर्मा सामान्य और अरुण साव ओबीसी हैं। अरुण साहू समाज से आते हैं। छत्तीसगढ़ में साहू समाज की अच्छी खासी आबादी है। लोकसभा चुनाव काफी करीब है। इसी वजह से पार्टी ने वन प्लस टू, एक सीएम दो डिप्टी सीएम के फॉर्मूले आदिवासी, ओबीसी और सामान्य तीनों को साधने की कोशिश की है। छत्तीसगढ़ में पिछड़े वर्ग की जनगणना के लिए बनाए गए कॉन्फिडेंशियल डेटा आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक ओबीसी की जनसंख्या इकतालीस फीसद है। पीएम मोदी का चेहरा ही है। अब एक ओबीसी और एक सामान्य डिप्टी सीएम के फॉर्मूले को BJP के मिशन 2024 के लिए करीब 80 फीसद वोट पर नजर से जोड़कर भी देखा जा रहा है। मध्य प्रदेश में BJP ने मोहन यादव पर दांव खेला है। मोहन यादव ओबीसी से आते हैं। एमपी में ओबीसी की आबादी करीब 48 फीसद है। 2003 के बाद से मध्य प्रदेश में ओबीसी सीएम है। भाजपा के सभी तीन मुख्यमंत्री उमा भारती, बाबूलाल गौर और शिवराज सिंह चौहान तीनों अन्य पिछड़ा वर्ग से रहे हैं। BJP मोहन यादव को 2024 लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सबसे मुफीद मान रही है। BJP को इस बात का एहसास है कि बिहार में जातिगत जनगणना की रिपोर्ट सार्वजनिक होने के बाद लोकसभा चुनाव में ये बड़ा मुद्दा होगा। ऐसे में BJP ने ओबीसी कार्ड के लिए मोहन यादव को सत्ता की बागडोर सौंपी है। एमपी में भले ही यादव समाज की आबादी सिर्फ तीन प्रतिशत है, लेकिन इससे लगे यूपी, बिहार और हरियाणा में अच्छी खासी आबादी यादव समाज की है।
इन दोनों राज्यों में BJP की मुख्य विरोधी पार्टियां सपा और राजद हैं। BJP इन दोनों पार्टियों पर परिवारवाद की राजनीति करने का आरोप लगाती रही है। BJP के नेता दोनों राज्यों में अक्सर इस मुद्दे को उठाते रहे हैं कि क्या लालू यादव और मुलायम सिंह की पार्टी अपने परिवार के बाहर के किसी अन्य यादव को सीएम बनाएगी। ऐसे में BJP यादव समाज को ये संदेश देना चाहती है कि वो किसी भी यादव कार्यकर्ता को इतना अहम पद दे सकती है, जबकि राजद और सपा में ये पद सिर्फ परिवार के लोगों के पास ही है। Bureau report, Bharat Express digital.